Hello students. Well, uh, let us start with the first chapter in your SST book. और ये जो है ज्योग्राफी से डील करती है और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक उसमें भी द अर्थ सरफेस, अर्थ का सरफेस। तो अर्थ के सरफेस के बारे में बात करते हुए हम लोग जो है इस चैप्टर के दरमियान जो है अर्थ और इसके शेप के बारे में जानेंगे, जो सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं और फाइव ओशंस हैं उनके बारे में जानेंगे। अब इससे पहले कि हम इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करें, जरा इन बच्चों की बातचीत को सुन लें, ये पार्क में क्या कर रहे हैं। अब देखो ये होशियार बच्चा है, ये कह रहा है do you know that our earth is actually round like this ball. मुझे अपने साथियों से पूछता है कि तुमको पता है कि अर्थ जो एक्चुअली इस बॉल की तरह गोल है। और फिर एक दूसरा बच्चा जो है वो बड़ा सटीक सा प्रश्न पूछता है, but we live on flat land, how can we live on a round surface, wouldn't we fall off. वो बोलता है कि लेकिन हम लोग तो समतल जगह पे रहते हैं और हम लोग जो है वो राउंड सरफेस पे कैसे रह सकते हैं, है कि नहीं, क्या हम गिर नहीं जाएँगे? फिर जो बच्चा है होशियार वाला, टोपी पहन के वो बताता है, सॉरी वो बताता है, well long ago people believed that the earth was flat. बहुत पहले लोग मानते थे कि अर्थ जो है वो बिल्कुल फ्लैट है, आपके घर के टेबल की तरह। But some explorers who went around the earth proved that it is indeed round in shape. लेकिन कुछ जो एक्सप्लोरर्स थे, जो जिन्होंने कि अर्थ का चक्कर लगाया था, उन्होंने प्रूव कर दिया कि अर्थ जो है वो राउंड है शेप में। और फिर जो है ये बच्चा बोलता है, in fact the shape of the earth is spherical, कि अर्थ का शेप जो है वो स्फेरिकल है। स्फेरिकल जो है वो एग्जैक्टली जो है राउंड भी नहीं कह सकते हो, गोल मटोल है। अब आपसे पूछा गया है कि अर्थ का शेप जो है वो स्फेरिकल है, अब इसके सपोर्ट में आप क्या कह सकते हैं? तो चलिए इसके सपोर्ट में रीजंस देने से पहले जो है हम लोग थोड़ा आगे पढ़ के देख लें, कहीं हमें वहीं से कुछ और क्लूज मिल जाए। तो वेल, हमने क्या टारगेट किया था कि इस चैप्टर में हम लोग जो है अर्थ के सरफेस के बारे में जानेंगे, जहां हम ये जानेंगे कि अर्थ जो है वो स्फेरिकल है शेप में, अर्थ पे जो है कॉन्टिनेंट्स हैं जो कि लैंड मास हो गए, बड़ा बड़ा जमीन का टुकड़ा, और ओशंस हो गए जो कि बड़े बड़े वाटर बॉडीज हैं। ठीक है, कॉन्टिनेंट्स में Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe और ऑस्ट्रेलिया होंगे। ओशंस में Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean, Arctic Ocean होंगे। तब चलिए सबसे पहले हम लोग जो है अर्थ के बारे में जाने।
अगर आप सोलर सिस्टम का फोटो देखोगे ना कहीं पे, तो वहाँ पर आप पाओगे Earth is the third planet from the sun. सूरज से अर्थ जो है वो तीसरे नंबर पे आता है। It is the only planet known to have an atmosphere that contains oxygen. ये एकमात्र प्लैनेट है जिसके बारे में हम जानते हैं कि इसके एटमॉस, इसके पास एटमॉस्फेयर है जिसमें कि ऑक्सीजन मौजूद है। एटमॉस्फेयर यू नो कह सकते हो कि वायु, वायु, वायुमंडल हो गया आपका। अर्थ जो है, अर्थ के चारों तरफ जो है हवा का जो है मोटा सा एक कह सकते हो कि लेयर मौजूद है, दैट इज अर्थ एटमॉस्फेयर। ठीक है, ये जो ब्लू ब्लू देख रहे हो ना, ओके, और इस एटमॉस्फेयर में जो है ऑक्सीजन मौजूद है। और ऑक्सीजन क्यों जरूरी है जानते ही है ना आप लोग, हम लोगों को जिंदा रहने के लिए भी तो इसकी जरूरत पड़ती है। खैर, earlier it was believed that the earth was flat. पहले ये माना जाता था कि अर्थ जो है वो फ्लैट था। अब इन द ईयर 1519, 1519 का साल है, Ferdinand Magellan, a sailor from Portugal, set out in a westward direction. 1519 में फर्डिनेंड मैजेलन जो है, जो कि पुर्तगाल का एक नाविक था, सेलर था, जो कि जहाज में समुद्र में यात्रा करते हैं, तो वो जो है पश्चिम की तरफ जो है वो चल पड़ा। Okay, after sailing for 3 years, some members of the ship's crew reached the same port from where they had begun the, begun their voyage. समुद्र की यात्रा को वोयाज कहते हैं। तो 3 साल तक तैरने के बाद, सेल करने के बाद, कुछ जो मेंबर थे शिप के क्रू के, क्रू मतलब समझते हो कि नहीं, जहाज को चलाने के लिए बहुत बड़ी, बहुत सारे लोगों की टीम चाहिए होती है ना, तो शिप को चलाने वाले जो होते हैं उन्हें शिप का क्रू कहते हैं। तो उस शिप के क्रू के कुछ मेंबर्स जो थे वो वापस उसी बंदरगाह पे पहुँच गए, उसी पोर्ट पर पहुँच गए जहाँ से उन्होंने अपनी समुद्र यात्रा शुरू की थी। तो आप जहाँ से चलोगे, अगर एक ही दिशा में अगर आप चलते रहे तो घूम के कहाँ पहुंचोगे? अगर मैं यहाँ से चलूं और इसी डायरेक्शन में लगातार चलता रहूँ तो फिर जो है मैं दूसरी तरफ से घूम के फिर यहीं पे वापस आ जाऊँगा। और इससे क्या प्रूव हो जाएगा? इससे प्रूव हो जाएगा it established that the earth was round and not flat. इससे यह साबित हो गया कि अर्थ जो है वो गोल था, फ्लैट नहीं था। क्यों राउंड, क्यों फ्लैट नहीं था पता है? क्योंकि अगर टेबल आपके सामने है, मान लीजिए कि ये जो है आपका टेबल हो गया, नहीं, okay, my drawing is really bad, ओके, तो मान लीजिए कि ये टेबल हो गया। अब अगर टेबल पे अगर आप जो है किसी चीज को घसकाते जाओ घसकाते जाओ, इवेंचुअली क्या होगा, वो किनारे पे आके नीचे गिर जाएगा ना। हाँ, क्यों? क्योंकि अगर फ्लैट सरफेस होगा तो उसका किनारा होगा, एज होगा, और एज से फिर नीचे गिरना होगा। लेकिन मैजेलन की जो ये क्रू थी वो नीचे कहीं नहीं गिरे, वो क्या हुए, बिल्कुल गोल घूम के जो है उसी जगह पहुँच गए जहाँ पर कि वो चले थे, राइट। इधर से चले और पीछे से घूम के जो है फिर यहीं पर वो वापस पहुँच गए। तो इससे साबित हो गया कि अर्थ जो था वो, अर्थ जो है वो राउंड है, फ्लैट नहीं। अब यहाँ पर एक जानकारी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अभी हम लोग देखते हैं ना कि अलग-अलग महादेश हैं, बीच में महासागर हैं। बहुत बहुत साल पहले जो है, करोड़ों साल पहले जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ था, जब अर्थ बनी थी, तो एक बड़ा सा लैंड मास इमर्ज हुआ था। मतलब कि एक जगह पर ढेर सारा जो है सूखा जमीन वाला एरिया था और उसके चारों तरफ जो है बड़ी सी जो है, बड़ा सा जो है एक समुद्र हुआ करता था। तो ये जो लैंड मास था इसे सुपर कॉन्टिनेंट कहा गया। क्यों? क्योंकि कॉन्टिनेंट तो बड़ा लैंड मास है ही, ये, ये जो है कॉन्टिनेंट का भी बाबा था ना, एकदम से बहुत बड़ा था। और इस सुपर कॉन्टिनेंट का नाम रखा गया पेंजिया। इस सुपर कॉन्टिनेंट को हम लोग जो है पेंजिया के नाम से जानते हैं। उस समय में कौन होगा वहाँ पर, खैर। तो पेंजिया के चारों तरफ जो है एक जो है सिंगल ओशन हुआ करता था। करीब 200 मिलियन ईयर्स अगो जो है, करीब 200 मिलियन ईयर्स पहले जो है पेंजिया दो पार्ट्स में बट गया। एक हो गया आपका गोंडवाना लैंड, ठीक है, और दूसरा हो गया लॉरेशिया। दो पार्ट में बट गया। फिर समय के साथ जो है गोंडवाना लैंड और लॉरेशिया दोनों टूटे और अलग-अलग हिस्सों में बट गए, और जो आज के टाइम में जो कॉन्टिनेंट्स हैं ये कॉन्टिनेंट्स बन गए, ठीक है। और ओशंस भी जो आज के टाइम में मौजूद हैं वो बन गए। तो मतलब एक जमाना था जब पूरा लैंड एक जगह, पूरा पानी एक तरफ, लेकिन धीरे-धीरे क्या हो गया कि लैंड जो है वो बिखर के अलग-अलग जो है फैल गया। अब ये कैसे हुआ ये हम लोग जो है आगे की क्लास में जानेंगे, ठीक है, जहाँ पर कि मैं आपको बताऊँगा कि टेक्टोनिक प्लेट्स कुछ चीज होती है, ठीक है। अब हम लोग आज इस क्लास में हम लोग जो है सिर्फ अब जो है इन डिफरेंट फॉर्म्स पे फोकस करते हैं। मेनली हम लोग जो है कॉन्टिनेंट्स एंड ओशंस पे फोकस करते हैं। अब आपने ये तो ऑलरेडी पढ़ रखा है कि जो बड़ा-बड़ा लैंड मास है ना, जमीन का जो बड़ा-बड़ा टुकड़ा है अर्थ के सरफेस पे, इन्हें हम कहते हैं continents, okay. And the large continuous masses of salt water are called oceans. और जो बहुत बड़ा जो है लगातार फैला हुआ नमकीन पानी का भंडार है, ढेर है, उन्हें हम कहते हैं महासागर। अब इसके अलावा सीज, गल्फ्स और बेज जो हैं ये भी इन ओशंस के छोटे-छोटे पार्ट हैं, है ना। जैसे कि अब इधर आप इंडियन ओशन देखिएगा ना, इंडियन ओशन के से ही जो है एक हिस्सा जो है आपका बे ऑफ बंगाल बन जाता है, ठीक है, दूसरा जो है वो अरेबियन सी बन जाता है।
अब चलिए ठीक है, ये जो है आपके डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स हो गए और बीच में फैले हुए आपके ओशंस हो गए, ठीक है। अफ्रीका, इधर जो है आपका यूरोप हो गया, ये बड़ा सा लैंड मास जो है ये आपका एशिया हो गया, जिसके इधर जो है हमारी इंडिया लोकेटेड है, ठीक है। तो एशिया हो गया, अफ्रीका हो गया, North America, Europe, South America, Australia, right. Different आपके जो है ये कॉन्टिनेंट्स मौजूद हैं यहाँ पर, अंटार्कटिका। तो अब कॉन्टिनेंट्स के नाम हम जानेंगे। तो देखिए टोटल जो है दुनिया में सात, सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। There are seven continents in the world. कौन कौन से हैं ये? ये आपके साइज के आधार पर जो है इनकी लिस्टिंग की गई है। Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe and Australia. याद कर लीजिएगा इन नामों को। नाउ सी लाइक एशिया जो है सबसे पहले देखते हैं तो Asia is the largest continent and occupies one third of the world's total land area. Asia जो है वो सबसे बड़ा महाद्वीप है और ये दुनिया के टोटल लैंड एरिया का एक तिहाई हिस्सा घेरता है ये। This continent is surrounded by oceans on three sides. ये कॉन्टिनेंट जो है एशिया कॉन्टिनेंट, ये तीन तरफ से जो है महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है। इधर देख लीजिए आप, आपको मिलता है क्या, आर्कटिक ओशन, पैसिफिक एक तरफ, एक तरफ इंडियन ओशन, महासागरों से घिरा है ना ये। To the north lies the Arctic Ocean, to the east lies the Pacific Ocean and to the south is the Indian Ocean. आप लोग जानते हैं ना मैप में जो है ऊपर का हिस्सा जो होता है, ये हिस्सा जो है वो नॉर्थ को पॉइंट करता है, ये हिस्सा जो है ये ईस्ट को पॉइंट करता है और नीचे वाला पार्ट जो होता है वो साउथ को पॉइंट करता है। तो नॉर्थ में क्या है, आर्कटिक ओशन फैला हुआ है, ईस्ट में क्या है, पैसिफिक ओशन फैला हुआ है और साउथ में क्या है तो इंडियन ओशन फैला हुआ है एशिया के, राइट। इंडिया और चाइना जो है वो दुनिया के दो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाली कंट्रीज हैं, two most populous countries in the world and they both are located in this continent. दोनों किस कॉन्टिनेंट में लोकेटेड हैं? एशिया में लोकेटेड हैं। अब चलिए आ, <clears throat> इसके अलावा जो है माउंट एवरेस्ट जो कि हाईएस्ट माउंटेन है अर्थ का, ये भी जो है एशिया में लोकेटेड है। और डेड सी जिसे कि दुनिया का सबसे नीचा वाला जो है लैंड रीजन माना जाता है, सबसे नीचे में है ये लैंड रीजन, ये भी जो है एशिया में ही लोकेटेड है। अब एशिया के बाद नंबर आता है अफ्रीका का। तो Africa is the second largest continent in the world. ये जो है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है।
To its north lies the Mediterranean Sea, to the east lies the Indian Ocean and to the west the Atlantic Ocean. ठीक है, तो इसके नॉर्थ में क्या है, अफ्रीका को इधर आप देखो अगर तो इधर जो है मेडिटेरेनियन सी मौजूद होगा। ठीक है, इधर जो है फिर आ, इंडियन ओशन का हिस्सा मौजूद होगा आपका, और एक तरफ जो है फिर आ, क्या मौजूद है, अटलांटिक ओशन हो गया। वेस्ट आ, वेस्ट में जो अटलांटिक ओशन हो गया, सॉरी ईस्ट में जो है अटलांटिक ओशन हो गया, और वेस्ट में जो है सॉरी इंडियन, ईस्ट में इंडियन ओशन हो गया और वेस्ट में जो है अटलांटिक ओशन हो गया। अफ्रीका जो है, अफ्रीका है diversity in land forms. Africa का जो लैंड फॉर्म है उसमें काफी विविधता मिलेगी। It is home to the Sahara desert, the largest hot desert in the world. Africa में ही जो है सहारा का रेगिस्तान है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा जो है गर्म रेगिस्तान है। The Nile river, the longest river in the world, ये भी जो है अफ्रीका में मौजूद है। And Mount Kilimanjaro which is the highest mountain in Africa. Mount Kilimanjaro जो है वो अफ्रीका की सबसे, अफ्रीका का सबसे ऊँचा पहाड़ है। इसके बाद नंबर आता है आपका नॉर्थ अमेरिका का। North America continent, North American continent जो है it is the largest, third largest continent in the world. ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। It is bordered by the Arctic Ocean in the north. इसके ऊपर वाले हिस्से में अगर आप वर्ल्ड मैप को देखिएगा फिर ऊपर जाके, तो इसके सबसे ऊपर में जो है नॉर्थ में जो है आपको आर्कटिक ओशन मिलेगा, ईस्ट में जो है इसके आपको अटलांटिक ओशन मिलेगा, और इसके वेस्ट में जो है आपको पैसिफिक ओशन मिलेगा। अब यहाँ पर जो है एक डाउट आपको हो सकता है। डाउट ये होगा कि आखिरकार इस वर्ल्ड मैप में जो है इधर भी पैसिफिक ओशन है और इधर भी पैसिफिक ओशन है, तो क्या पैसिफिक ओशन दो है? नहीं, पैसिफिक ओशन एक ही है। अगर आप इसी वर्ल्ड मैप को ग्लोब पर चिपका दोगे तो आप देखोगे कि पैसिफिक ओशन इतना बड़ा है कि ये इधर से लेके और इधर तक फैला हुआ है, काफी बड़ा विस्तार है पैसिफिक ओशन का। ठीक है, अब चूँकि यहाँ पर जो है मैप बनाया गया है, फ्लैट सरफेस पर जो है बनाया गया है, इसलिए आपको पैसिफिक जो है वो दो अलग-अलग हिस्सों में दिख रहा है, लेकिन पैसिफिक जो है वो एक ही ओशन है और इसलिए दुनिया का सबसे बड़ा ओशन है ये। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स में, सॉरी, नॉर्थ अमेरिका में जो है ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी हैं। It has high mountains such as the Rockies. फिर लार्ज लेक्स भी हैं, लार्ज लेक्स, बड़े बड़े झील भी हैं, जैसे कि the Great Lakes which is a group of five fresh water lakes, जिसमें कि पाँच जो है ताजे मीठे पानी का जो है झील मौजूद है। This continent is home to many developed countries of the world such as the United States of America and Canada. इस महादेश जो, ये महादेश जो है वो कई विकसित देशों, इस महादेश में बहुत कई जो है विकसित देश मौजूद हैं, जैसे कि United State, United States of America और कनाडा।
फिर बारी आती है साउथ अमेरिका की। South America is the fourth largest continent in the world. ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। Both the both the Americas are joined by the Isthmus of Panama. ठीक है, दोनों कॉन्टिनेंट जो है वो इस इस्थमस ऑफ पैनामा के द्वारा जो है जुड़े हुए हैं। Now a range of mountains called the Andes lies in the western part of South America. South America का मैप अगर देखोगे तो इसके पश्चिमी भाग को, यानी कि इधर वाले हिस्से को अगर देखोगे साउथ अमेरिका के आप, ठीक है, आपके बाएँ हाथ वाले साइड में, तो उधर जो है एंडीज का जो है range, Andes range of mountains जो है वो मौजूद है। The famous Amazon rain forest are located here. Amazon का जो रेन फॉरेस्ट है वो भी यहीं पर लोकेटेड है। फिर आई बारी एंटार्क्टिका की, तो Antarctica is the coldest and the fifth largest continent in the world. Antarctica जो है वो सबसे ठंडा और पांचवां सबसे बड़ा महादेश है इस दुनिया का। It is also called the white continent. इसे जो है व्हाइट कंटिनेंट भी कहते हैं। क्यों? As it is always covered by a thick carpet of ice and snow, क्योंकि ये हमेशा जो है बर्फ और स्नो के जो है बड़े से जो है चादर में ढका रहता है। Due to its extremely cold climate, it is the world's only continent which has no permanent human habitation. Due to its extremely cold climate, इसके काफी ज्यादा ठंडे क्लाइमेट की वजह से जो है ये दुनिया का एकमात्र ऐसा महादेश है जहाँ पर कोई परमानेंट ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है। परमानेंट जो है इंसान का निवास यहाँ पे नहीं है। और आपको पता है कि अंटार्कटिका जो है इसे जो है दुनिया का सबसे बड़ा कोल्ड डेजर्ट भी कहते हैं। कोल्ड डेजर्ट, डेजर्ट मतलब वो जगह जहाँ पर कोई रहता ना हो, जो रहने लायक ना हो। और ये चूँकि बर्फ से ढका है तो ये कोल्ड डेजर्ट हो गया। Sahara was the largest hot desert in the world. In some, it has some research stations run by different countries. यहाँ पर कुछ रिसर्च स्टेशंस हैं अलग-अलग देशों के द्वारा चलाए जाने वाले। India also has three research stations, Dakshin Gangotri, Maitri and Bharati in Antarctica. So well, uh, that is about the continents. अच्छा, यूरोप बचा हुआ है। चलिए, यूरोप जो है, Europe is the sixth largest continent in terms of size. Europe जो है वो छठा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है साइज के हिसाब से। Europe and Asia are together called Eurasia and form the longest stretch of land on earth. अगर आप उस मैप को ध्यान से देखिएगा तो आप पाइएगा कि यूरोप और एशिया जो है वो आपस में जो है जुड़े हुए हैं। देख रहे हो ये पूरा पोर्शन, और दोनों मिलके जो है सबसे लंबा लैंड का जो है स्ट्रेच तैयार करते हैं। Okay, Europe is bordered by the Mediterranean Sea in the south, Asia to the east and the Atlantic Ocean in the west. Europe के एक तरफ जो है मेडिटेरेनियन सी है साउथ में, इसके ईस्ट में एशिया है और वेस्ट में अटलांटिक ओशन है।
बहुत सारी डेवलप्ड कंट्री जैसे कि यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, ये सब जो है यूरोप का पार्ट है। अब इसके बाद बारी आती है ऑस्ट्रेलिया की। अच्छा हाँ, यूरोप में दो इंपॉर्टेंट नदियां भी हैं, वोल्गा और डैन्यूब। ऑस्ट्रेलिया जो है, Australia is the smallest continent in the world. Australia जो है दुनिया का सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है। It is the only continent which is also a country. ये एकमात्र ऐसा महादेश है जो कि देश भी है। It is an island and is surrounded by water on all sides. ये जो है एक बड़े से द्वीप की तरह है जो कि चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है। Australia is famous for its Great Australian Desert and the Great Barrier Reef. Australia जो है वो जो है अपने ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट की वजह से और ग्रेट बैरियर रीफ की वजह से फेमस है। ग्रेट बैरियर बैरियर रीफ जो है वो एक्चुअली सबसे बड़ा कोरल रीफ है अर्थ पे। अब कोरल रीफ क्या होता है वो मैं आपको जो है अगले लेसन में बता दूंगा, जब हम लोग ओशंस के बारे में चर्चा शुरू करेंगे। तो चलिए आज के लेसन को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले लेसन में। Bye bye.